सोलो सिकोवा के बाद अब रोमन रेंज का भतीजा जिला फाटू भी करेगा ब्लड लाइन को जॉइन लेकिन कौन है जिला फाटू जो बनने वाला है ब्लड लाइन का नया सदस्या जानेंगे इसी वीडियो में तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तो कुछी दिनों पहले रियालिटी ओफ रैसलिंग ने ट्विटर पे ये फोटो पोस्ट करते हुए लिखा रियालिटी ओफ रैसलिंग ट्रेनिंग स्कूल के नए मेंबर जिला फाटू तुम्हारा स्वागत है जहां उन्होंने एक बात और लिखी कि जिला फाटू के पिता उमागा भी रियालिटी ओफ रैसलिंग का हिस्सा रहे और उनका बेटा अपने सफर की शुरुआत कर रहा है रियालिटी ओफ रैसलिंग के इस ट्वीट में उमागा के बेटे को देखने के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू यूनिवर्स और भी एक्साइटिड हो गया जहां कई फैंस ने जिल्ला को ब्लड लाइन का अगला मेंबर बताया क्योंकि रिष्टे में दस समोवन बुल्डोजर उमागा रोमन रेंस के भाई लगते हैं मतलब उमागा का बेटा जिल्ला फाटू रोमन का भतीजा है उमागा ने कई सालों तक डब्ल्यू डब्ल्यू हिस्ट्री का सबसे खतरनाक इंटर कॉंटिनेंटल चैंपियन माना जाता है लेकिन दुर्भागेवश दिसंबर 2009 में हार्ट अटेक के कारण उमागा इस दुनिया को अलविदा कह कर चले गए लेकिन अब उनका बेटा अपने रैसलिंग करियर की शुरुआत कर चुका है औ आने वाले समय में उनका ये छोटा भाई भी ब्लड लाइन में शामिल होगा दरसल ट्विटर पे रियालिटी ओफ रैसलिंग की इस ट्वीट का रिपलाई देते हुए शेल्टन बेंजमिन ने लिखा बधाई और इस फैमिली बिजनिस में तुम्हारा स्वागत है यंग उ वाब में उसोस लिखते हैं He is up next यानि कि जिल्ला फाटू ब्लड लाइन का अगला मेंबर होगा रिष्टे में उसोस और सोलो सिकोवा जिल्ला फाटू के कजन ब्रदर्स हैं वहीं रोमन रेंस उनके अंकल लेकिन क्या आप जिल्ला फाटू को ब्लड लाइन में शामिल होत हुए देखना चाहेंगे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा बिलीव इन गॉड एंड थैंक्स फर वॉचिंग